एक आप देख रहे हैं जाग्रन जोश डाट कॉम और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वारे हैं कुछ कर इंट इपिए के कोशिंज क्या कोशिंज बनाए जा सकते हैं उनके सही जवाब क्या होंगे उनके बारे में भी बात करेंगे साथ साथ इस वीडियो के एंड में पर में आपको सवाल देंगे जिसका जवाब आपको में कोमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा दो चले शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ पहला सवाल यह कि आपको इस बताना है कि इंडियो इंडियो यत्रा प्रोग्राम फॉम 18 आउगस 2022 एंडियोंट ऑप्रिए-इ अजाइब बात होगी, the airport will roll out the digital processing of the passengers as a proof of concept through the DG Yatra platform, it will facilitate the people-less travel and also avoid multiple identity checks at the airport, let's move on to the next question, how many more wetlands were added to the list of Ramsal sites on एलेवन के इंडिया ने वेटनेंस यह जो है वह आट यहाँ रामसरे पर जो के लिस्ट आप 75 हो गई सब्सक्राइब करेगा और आपको बता दें कि यह एरक्राफ्ट जो है वो श्रीलंका को गिफ्ट किया गया है इंडिया के तरफ से जो की स्री लंका की जो सब्सक्राइब करेगा और आपको बता दें कि श्री लंका एर फोर्स बीस पर यह रहेगा तरेटेस्ट एक्वेप श्री लंका तो कॉंट्रिबूट मोर्ट वर्ट से कुरिटी ऑफ इंडियन ओशन प्रीजिन आप लाज नेक्सक्राइब को हैं इंडिया फिर्स चैंपिंशि मोर्ट करेंशनेरा सुना कि टोंट्चेंग इंडियन इंडियन और उन् मेरसक्राइब जायब को कॉंग यूनिल्ज जा सितिजिज सिर्जाव क करेंशनेक हिविग टृट उचिवट इंड मुल्ट येसिटीजास व्टिटाशियो जुट्टिज जुष येपुट जुटेश्टीज जुटिजए जुटि कि एमपर मेंचाव था जुट है। किक अन przy sapyty 35 आफ इनाष आफ नेचिबर आराल इनाशने कर अने मुषूम अनाष नपूम्छर। उड़ूज जिए कप्र आफ इनाष टेव ए को आओ को पिक टिव मुटी इनाष इनाष नेच लाड। तृ के लाड़ olhos凌 लाड ग्रे これ हो is option B, Uttarakhand. So, with an aim to create awareness towards the cleanliness among children, the Chief Minister of Uttarakhand, Khushkar Singh Dhami, has launched the School Hygiene Education Program for the children in the state. The program will run in 13,000 primary schools in all 13 districts of Uttarakhand. The answer which we have asked in the last video, and the The question was, World Elephant Day is observed annually on which date? The right answer is August 12th. So, the question for the day is, which Indian city will host India International Seafood Show 2023? Options are, Goche, Mumbai, Chennai, Kolkata. Write your correct answers in the comment box below. If you have liked the video, do like and share the video and do not forget to subscribe here is quite a bit, because it'sormاغ. What happens when you write about the